आइए जानते हैं सत्यनारायण कथा कब और क्यों करनी चाहिए। लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को लाइक, share और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसे ही और दिलचस्प तथ्य आपको मिलते रहें। संतान के जन्मदिन पर बच्चों की लंबी आयु और उज्जवल भविष्य के लिए जन्मदिन पर सत्यनारायण कथा कराना शुभ माना जाता है। यह उनके जीवन में सुरक्षा और समृद्धि लाता है। व्यवसाय की सफलता के लिए नए ऑफिस या व्यापार की शुरुआत पर कथा कराने से व्यवसाय में सफलता और तरक्की के योग्य बनते हैं। इसे लक्ष्मी प्राप्ति का मार्ग भी कहा जाता है। पारिवारिक सुख शांति के लिए यदि परिवार में कलह या अशांति है तो पूर्णिमा के दिन कथा का आयोजन करने से घर में शांति और सकारात्मकता का माहौल बनता है। मनोकामना पूर्ति के लिए चाहे गृह प्रवेश हो, विवाह हो या कोई विशेष कामना, इस कथा के प्रभाव से सभी इच्छाएं पूरी होने का आशीर्वाद मिलता है। स्वास्थ्य और आरोग्यता के लिए यदि घर में कोई बीमार है या लंबे समय से स्वास्थ्य समस्याएं चल रही हैं तो कथा करने से स्वास्थ्य में सुधार होता है और बीमारी से मुक्ति मिलती है। धन और समृद्धि के लिए आर्थिक समस्याओं से निजात पाने और घर में धन धान्य की वृद्धि के लिए कथा कराना अत्यंत लाभकारी होता है। पूर्णिमा और एकादशी के दिन इन विशेष तिथियों पर कथा करवाने से विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है और जीवन में सुख समृद्धि आती है। सत्यनारायण कथा जीवन के हर महत्वपूर्ण मोड़ पर की जा सकती है, चाहे वह स्वास्थ्य, धन, सफलता या मनोकामना की पूर्ति से जुड़ी हो। यह कथा घर में सकारात्मक ऊर्जा लाती है, मानसिक शांति देती है और परिवार में खुशी बढ़ाती है। यह न केवल एक धार्मिक रस्म है, बल्कि कठिनाइयों का सामना करने की शक्ति भी देती है। इससे रिश्ते मजबूत होते हैं और आर्थिक समृद्धि की राह खुलती है। इसलिए सत्यनारायण कथा एक बहुत महत्वपूर्ण साधन है जो हमें जीवन में संतुलन और खुशी लाने में मदद करती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे share करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।